हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar. In this will talk about computer networking road map. जब हम Roadmap की बात करते हैं सबसे पहले समझ में आना चाहिए कि इसका मतलब क्या होता है। अगर मैं बोलता हूँ कि Computer Networking का Roadmap है तो इसका मतलब क्या है? इस Roadmap के अंदर बहुत सारे टॉपिक्स होंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे जो आपको कर रहे हैं। क्या क्या पढ़ना है आपको पता लगे, ठीक है मुझे ये ये चीज़ें पढ़नी है, कहाँ कहाँ से पढ़नी है, क्या रिसोर्सेज मेरे होने चाहिए। हर क्वेश्चन के आगे, हर टॉपिक के आगे आपको एक चेन आइकन दिखेगा। उस चेन आइकन पर जब क्लिक करोगे तो आप उस रिसोर्स पे पहुंच जाओगे जहां से आपको वो टॉपिक पढ़ना है। तो एक Roadmap का मतलब होता है कि मैं आपको सारे टॉपिक्स बताने वाला हूँ जो आपको पढ़ने हैं, सारे रिसोर्सेज देने वाला हूँ जहाँ से आपको पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, क्या पढ़ना है, ये सारी चीज़ें आपको अब क्लियर हो चुकी हैं। ठीक है, तो अब आपका अगर इंटरव्यू होता है तो आप सॉर्टेड हो, एक्सपेक्ट कर सकते हो कि जो इंटरव्यूअर पूछने वाला है वो आपको पहले से आता होगा। समझना है, रटना नहीं है। समझ में आ जाएंगी चीज़ें तो सालों साल याद रहेंगी, रट के तो चार दिन में भूल जाओगे। जब मैं Roadmap की बात करता हूँ, सब्जेक्टिव टॉपिक्स के केस के अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम, DBMS, OOPS, ये तीनों ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं बहुत पहले। Computer Networking का पेंडिंग था तो उसको हमने इस वीडियो में कवर करने का सोचा है और कर दिया है। Roadmap हमारे पास रेडी है। आपको छोटा सा ओवरव्यू देते हैं कि किस किस तरीके से आपको इस Roadmap को फॉलो करना है ताकि आपको बेटर रिजल्ट, बेस्ट रिजल्ट्स मिल जाएं, और क्या क्या चीज़ें इस Roadmap से भी आप स्किप कर सकते हो या फिर सेकंड प्रायोरिटी पे रख सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं छोटे से Roadmap के साथ। सारी चीज़ें बहुत ही शॉर्ट वे में आपको समझाई गई। जल्दी से आपको ओवरव्यू देता हूँ क्या प्रायोरिटी आपको रखनी है पढ़ते टाइम, क्या क्या चीज़ें आप स्किप भी कर सकते हो इसके अंदर, किस चीज़ से आपको क्या एक्सपेक्ट करना है, आपको समझा देता हूँ एक बार, उसके बाद आप इसको शुरू कर सकते हैं कंज्यूम करना। स्टार्ट करते हैं, let's start. यहाँ पर हम जाते हैं, सबसे पहला पॉइंट हमारे सामने है बेसिक्स। ठीक है, बेसिक्स में अगर हम जाएँ तो यहाँ पे 27 पॉइंट्स हमें दिख रहे हैं। सबसे पहली चीज़, what is computer networking. इस तरीके से यहाँ पे नॉर्मल नॉर्मल चीज़ें कि वर्ल्ड वाइड web क्या होता है, Internet क्या होता है, वर्ल्ड वाइड web और Internet में क्या डिफरेंस होता है, ट्रांसमिशन मीडियम क्या क्या हो सकते हैं, यूनिकास्ट, ब्रॉडकास्ट, मल्टीकास्ट में क्या डिफरेंस होता है, डिफरेंट टोपोलॉजीज क्या क्या होती है, लैन, मैन, वैन, जो बेसिक चीज़ें हम बचपन से Networking के बारे में पढ़ते आए हैं छोटी फिफ्थ सिक्स क्लास के अंदर, वो बेसिक आइडिया आपको यहाँ पे मिल जाना चाहिए, आपको समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है ये चीज़ें होती हैं, ताकि अगर कोई बेसिक क्वेश्चन आए, अगर आपका इंटरव्यू पूछे कि भाई Computer Networking होता क्या है, तो आप फंस ना जाओ। ठीक है, तो ये नॉर्मल चीज़ें हैं, इसमें ये आपको सारी की सारी करनी ही करनी है, बहुत छोटे सा प्यारा सा काम है, ये हो जाएगा। सेकंड आते हैं OSI model के ऊपर। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट जो आपके लिए होता है वो ये समझना होता है कि एक पैकेट जो होता है, एक डाटा की एक यूनिट जो होती है, वो ट्रैवल कैसे करती है नेटवर्क के ऊपर। ठीक है, आपने यहाँ से मैसेज भेजा अपने दोस्त को, आपको समझ में आना चाहिए कि भाई ये ट्रैवल कैसे कर रहा है पैकेट। ठीक है, तो उसके लिए हमारे एक क्वेश्चन यहाँ पे मैंने ऐड किया यार, how a packet travels, very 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 important. अगर आपको ये समझ में आ जाता है तो आपको OSI model की सारी लेयर समझ में आ जाती है, कनेक्शन communication कैसे स्टैब्लिश होता है सब समझ में आ जाता है। तो इसके लिए मैंने रिसोर्स ऐड किया हुआ है, बहुत ही प्रीमियम रिसोर्स है, फ्री वाला, तो इसको आप फॉलो कर सकते हो और इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि पैकेट कैसे ट्रैवल करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने ये समझ लिया तो आप Networking का ज्ञान समझ चुके हो एक तरीके से। ठीक है, इतनी चीज़ें मैं समझ में आ चुकी है।
आगे चलते हैं। ऊपर what O S I model होता क्या है, पता भी तो होना चाहिए क्या चीज़ है, तो ये भी आप पढ़ सकते हो, ये भी पढ़ सकते हैं हम आगे। डिफरेंट लेयर्स की बात कर रहे हैं हम कि ओ एस आई मॉडल के अंदर क्या क्या लेयर्स होती हैं, ये वो सारी की सारी लेयर्स हैं यार, ठीक है। इन लेयर्स के अंदर हर किसी के अंदर कुछ कुछ क्वेश्चन हैं यार। अगर हम इसको थोड़ा और एक्सपैंड करें तो यहाँ पर कुछ कुछ क्वेश्चन है, टेंशन मत लेना यार, इसका जो Roadmap का लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप जाके देख सकते हो हर चीज़ को। जो चेन आइकन की बात कर रहा हूँ वो ये है, जैसे यहाँ पे I P V addressing लिखी है, इसके आगे ये चेन आइकन है, इस चेन आइकन में क्लिक करेंगे तो हम इसके रिसोर्स पे पहुँच जाएंगे जहाँ से हमें इसको पढ़ना है। तो ये वो सारी की सारी चीज़ें हैं जो इन लेयर्स के अंदर हम पढ़ सकते हैं। बट एक चीज़ का यहाँ पर ध्यान देना है कि जो इस P D N T spa इसकी हम बात कर रहे हैं, इसके अंदर जितने भी ये क्वेश्चंस आ रहे हैं, data link layer, network layer, transport layer, application layer, इन सारे क्वेश्चंस को हमें लीस्ट प्रायोरिटी देनी है या फिर सबसे एंड में पढ़ना है अगर टाइम बच जाता है तो। क्यों? क्योंकि सारे के सारे क्वेश्चंस ना मेजॉरिटी अकेडमिक साइड पर है, जो आपसे आपके पेपर में पूछे जाते हैं, आपके वाइवा में पूछे जाते हैं, इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से इतनी डेप्थ में नहीं जाते हैं जनरल केस के अंदर, ठीक है, मेजॉरिटी केसेस के अंदर। तो इस पोर्शन को P D N T spa वाले पोर्शन को, पी डी एन टी मतलब physical data link, networking, transport, session, presentation, application, P D N T SPA short form. तो इन क्वेश्चन को सबसे लीस्ट प्रायोरिटी देनी है, इसको सबसे एंड में पढ़ना है। इनको पढ़ते टाइम दिमाग में ये होना चाहिए कि भाई इंटरव्यू ये नहीं पूछता है, बट एक बार ऐसे ओवरव्यू में ले रहा हूँ, ठीक है। और ये सारे क्वेश्चन, ये सारे टॉपिक्स आप ऑलरेडी अपने कॉलेज में जब आपको पढ़ाया गया होगा Networking या जब पढ़ाया जाएगा तो ये सारी चीज़ें कवर होने वाली है, तो आप पढ़ लोगे तो आपका ही फायदा होने वाला है। बट अगर आपको प्रायोरिटी की बात करनी है तो ये सबसे लीस्ट प्रायोरिटी सबसे एंड में पढ़ना है। इंपॉर्टेंट ये है कि एक पैकेट ट्रैवल कैसे करता है वो समझ में आना चाहिए। आगे चलते हैं, मिसलेनियस एंड सिस्टम डिजाइन सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस Roadmap का यार, ये इसको खोलते हैं एक बार, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चंस मैंने डाले हुए हैं जो कि इंटरव्यू में बहुत ज़्यादा बार पूछे जाते हैं। ऊपर ऊपर से आइडिया ले लेते हैं कि बच्चे को आइडिया है कि नहीं है, ज़्यादा इंडिया तो नहीं जाते हैं। जैसे कि आपसे कुछ Networking कमांड्स के बारे में पूछ लिया कि भाई पिंग, ट्रेस आर टी, इन चीज़ों के बारे में बात हो गई। http में और एच टी टी पी एस में क्या डिफरेंस होता है, A P I gateway, S S L क्या होता है, certificates, proxy, reverse proxy, load balancing कैसे होती है, क्या है, वर्टिकल स्केलिंग क्या है, हॉरिजॉन्टल स्केलिंग क्या है, ठीक है, caching, REST A P I, H T T P A P I, containerization, एक वी पी एन कैसे काम करता है, प्राइवेट और पब्लिक I P V, I P address में क्या होता है, आई पी वी फोर क्या होता है, आई पी वी सिक्स क्या होता है, मॉडम और राउटर में क्या डिफरेंस होता है। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं, ठीक है। इसके अंदर लास्ट की पांच चीज़ों की बात मैं करूँ कि ब्लूटूथ कैसे काम करता है, हॉटस्पॉट, ये लास्ट की पांच उतनी नहीं पूछी जाती, बट पढ़ लोगे तो आपका फायदा हो जाएगा, राइट। तो ऊपर की ये मिसलेनियस वाला सेक्शन आपको करना ही करना है, बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है ये, ठीक है। एंड हम आते हैं सिक्योरिटी के ऊपर। सिक्योरिटी में कुछ कुछ चीज़ें मैंने ऐड किया कि फायरवॉल क्या होती है, क्या क्या टैक्स होते हैं, क्या क्या टाइप होते हैं फायरवॉल के। क्रिप्टोग्राफी की बात की गई है, क्रिप्टोग्राफी जनरली नहीं पूछी जाती है, मेरा प्रोजेक्ट क्रिप्टोग्राफी के ऊपर था तो इसलिए मुझसे पूछ ली थी, बट इसमें मैंने थोड़ा सा डाल दिया क्रिप्टोग्राफी का टेस्ट ताकि आपको मज़ा आए। अगर आपको मज़ा आए तो आप और डेप्थ में जाके पढ़ सकते हो क्रिप्टोग्राफी के बारे में। और बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि सिमेट्रिक की क्या होती है, एसिमेट्रिक की, असिमेट्रिक की क्या होती है, A E S algorithm, D S, R S A, M D five, hashing क्या होती है, डिजिटल सिग्नेचर क्या होता है, तो ये सारी की सारी चीज़ें आप इसमें से पता लगा सकते हो और आपको इनका आइडिया लग जाएगा, तो फ़ायदा ही होगा, नुकसान नहीं होगा, ठीक है। तो हम प्रायोरिटी की बात अगर करें, सबसे पहले हमें बेसिक वाला पार्ट करना है इसके अंदर। जब हमने बेसिक वाला पार्ट कर लिया, फिर हम ओ एस आई का हाउ अ पैकेट ट्रैवल्स वाला पार्ट पढ़ सकते हैं। उसके बाद हम मिसलेनियस करने वाले हैं, उसके बाद हम सिक्योरिटी करने वाले हैं। जब ये चारों पार्ट हो जाते हैं उसके बाद जाके हम ओ एस आई मॉडल का P D N T spa वाला पोर्शन, जो कि ये वाला पोर्शन है, ये करने वाले हैं। तो इतना ही था आपका Computer Networking के अंदर। इस Roadmap के अंदर आपको एडिशनल चीज़ें मिल जाएंगी, कम नहीं होगा, ठीक है। तो आप पढ़ोगे, समझोगे, आपका फायदा होने वाला है आपके एकेडमिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी, इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी। इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट है मैंने आपको बता दिया है, आप वही फॉलो कर सकते हो। This video is made in collaboration with Crio, a hands on project based learning platform known for their signature backend and full stack developer programs. आपकी कुछ कंपनीज यार जैसे फ्लिपकार्ट, वीज़ा, क्रेड, आईबीबो, जहाँ पर फ्रेशर्स की जो ऑनबोर्डिंग है वो क्रायो के द्वारा ही कराई जाती है। तो अगर आप रियल वर्क लाइक प्रोजेक्ट पे काम करना चाहते हैं, एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, तो Crio is the place for you. Through their unique platform, you can create multiple real-world projects like food ordering app, e-commerce app, travel planning app, and a lot more. Both their programs come with 1 week free trial. और जब भी फ्री ट्रायल की बात होती है तो हम तो फ्री ट्रायल पक्का लेते हैं। आप इनके स्कॉलरशिप के लिए भी ट्राई कर सकते हैं, आपको शॉर्ट स्कॉलरशिप भी मिल जाएगी। प्रोमो कोड आपको डिस्प्ले हो रहा होगा यार, इसको अप्लाई करके जो भी मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट होगा वो आप ले सकते हैं। जो भी रिलेटेड लिंक्स होंगे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और कैसा लगता है ट्रायल लेने के बाद आप बता सकते हैं। धन्यवाद, धन्यवाद। एक चीज़ और, अभी बहुत सारे बच्चों के इंटरव्यूज आने वाले हैं या चल रहे होंगे, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, अगर आपको कोई क्वेश्चन इस Roadmap में नहीं दिखता है पर आपसे वो पूछा गया था, तो आप कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हो कि भैया ये क्वेश्चन भी पूछा था, तो मैं क्या करूंगा उस क्वेश्चन को यहाँ पर फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन एक सेक्शन बना के इसी Roadmap में ऐड अप करता जाऊंगा। किसी बच्चे ने एक बताया, ये पूछा था, ये डाल दिया, एक ये बताया, ये डाल दिया। तो इससे क्या होगा, कुछ रीसेंट क्वेश्चंस आप सभी बच्चों को मिल जाएंगे, आपका फायदा हो जाएगा। हम Roadmap आपको पसंद आया हो तो कमेंट सेक्शन में बता के जाना कि भैया पसंद आया, क्योंकि यार ये लिखने में मेहनत लगती है, ठीक है। इसमें जो एकेडमिक्स वाला पार्ट है वो आसानी से हो जाता है, इंडेक्स देख के पता लग जाता है कि हाँ ये, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट, ये कर लो। बट जो मिसलेनियस वाला पार्ट होता है इसमें रिसर्च लगती है थोड़ी बहुत, ठीक है, कि हाँ पूछ के कि भाई क्या पूछते हैं बच्चे, बच्चों से बात करी कि आपसे क्या क्या पूछा गया था, मेरे से क्या क्या पूछा गया था, सबके एक्सपीरियंसेस देख के। और जो मैं यूज़ करता हूँ करंटली, मुझे Networking में जैसे लोड बैलेंसर मैं किसी बच्चे से पूछ सकता हूँ बहुत आसानी से, विप के बारे में बात कर सकता हूँ, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल स्केलिंग के बारे में बात कर सकता हूँ, वो सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर ऐड कर दी है ताकि जो आपका इंटरव्यूअर को आता हो वो आपसे वही तो पूछेगा, तो वो चीज़ें ऐड कर दी है। और दो चार अच्छे अच्छे बच्चों से वेरीफाई भी करवा लिया कि भाई कुछ फालतू तो नहीं डाल दिया। तो उनका ये कहना था कि जो पी डी एन टी स्पा वाला है वो एकेडमिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से बाकी सब ठीक लग रहा है, और बाकी मैंने चीज़ें ऐड कर दी है। और कुछ ऐड करना तो आपको कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।